Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैंने बनाया है ये बचे हुए चावल से बहुत ही टेस्टी एकदम हैदराबादी बिरयानी जैसी बिरयानी। तो बहुत ही लाजवाब बनी हुई है, बहुत ही टेस्टी बनी है। तो हुआ क्या था, रात को मैंने बनाए थे चावल जो कि ज़्यादा बन गए थे, एक्स्ट्रा हो गए थे। तो फिर सुबह सब मुझे डांट लगा रहे थे कि इसने बनाए हैं तो इसी को खिलाओ, इसी को खिलाओ। मिडिल क्लास फैमिली में क्या होता है ना, कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं करते हैं। तो फिर क्या हुआ, मैंने झटपट से जो घर पे चीज़ें रखी थी मैंने ब्रेकफास्ट रेडी कर दिया। ये मैंने घर की सब्जियाँ जो भी थी, मतलब जो भी आपके पास हो, तो वो मैंने ली और बस जो बचे हुए चावल थे उनको लिया और बस ये मैंने बिरयानी बना दी। और वो बिरयानी इतनी टेस्टी बनी, इतनी टेस्टी बनी कि लास्ट में मुझे ही खाने को नहीं मिली। और सबसे इतनी तारीफ़ मिली, इतनी तारीफ़ मिली, सब बोल रहे थे कि नेक्स्ट टाइम जब भी चावल बने तो इसमें से एक्स्ट्रा बनाना, तब फिर से यही बिरयानी बनाएंगे। बहुत ही लाजवाब बनी थी। बस यहाँ पे थोड़ा सा पनीर पड़ा हुआ था तो मैंने पनीर को फ्राई कर लिया अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक। उसके बाद मैंने एक ऑनियन लिया स्लाइस करके, उसको भी मैंने गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिया ताकि मैं बाद में उसको डेकोरेशन में यूज़ करूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ली, उसमें दो से तीन चम्मच ऑयल डाल के गर्म किया, करी लीव्स ली, करी पत्ता उसको डाल लिया इसमें। उसके बाद मैंने यहाँ पे जीरा लिया, आधे चम्मच जीरा डाल के अच्छे से उसको चटकने तक भून लिया। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दी जो सब्जियाँ मैंने कट करके रखी थी, मेरे पास घर में जो भी वेजिटेबल्स थी वो मैंने कट करके इसमें डाल दी। हरी मिर्ची, प्याज और गाजर, शिमला मिर्ची, हरी मटर, मटर का तो सीज़न चल ही रहा है, आराम से आसानी से मिल जाती है। तो यहाँ पे मैंने सारी वेजिटेबल्स को हल्का हल्का फ्राई कर लिया, जस्ट मैंने ढक के रख दिया था इनको पाँच से छः मिनट के लिए, वो अच्छे से पक गई है। आप कोई भी वेजिटेबल्स यूज़ कर सकते हो अपने पसंद की, ऐसा नहीं है कि आपके पास जो हो वो घर पे अवेलेबल हो वही आप यूज़ कर लीजिए। फिर उसके बाद मैंने डाल दिया यहाँ पे हाफ टी स्पून नमक, और नमक डालने के बाद मैंने इसको ढक के पकाया तीन से चार मिनट तक के लिए। और ये देखिए सब्ज़ी अच्छे से पक गई है। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया हल्दी, और मैंने कुछ भी खड़े मसालों का यूज़ नहीं किया है बिल्कुल भी। बस मैंने ये लिया है एक चम्मच बिरयानी मसाला पाउडर, इससे ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है, इसके अलावा कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। और मैंने यहाँ पे नींबू लिया था आधा, उसको निचोड़ दिया है। और ये मसाला मैंने थोड़ा सा निकाल लिया है, इसको बाद में यूज़ करूँगी। तो फिर मैंने ये जो चावल लिए थे रात के बचे हुए उसको डाल दिया, अच्छे से फ्राई कर लिया है और उसको ऐसे सेट कर देंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे पनीर जो लिया था पनीर को डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे जो चावल निकाल के रखे थे उसको डाल दिया है। ऊपर से ये मैंने मसाला गार्निश कर दिया है जो रखा था, और पनीर डाल देंगे। पनीर भी मैंने थोड़ा सा बचा लिया था। उसके बाद मैंने जो ऑनियन लिया था उसको भी डाल देंगे और बस इसको ढक के रख देंगे जस्ट दो मिनट तक के लिए। तो इसमें मैंने थोड़ा सा नींबू डाल दिया है। नींबू डालने के बाद फिर से हम इसे ढक के रख देंगे। उसके बाद चेक कर लेंगे। अब बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी धनिया पत्ता। और आप देख सकते हो कितना चावल एकदम खिले खिले बन के तैयार हुए हैं, बहुत ही टेस्टी बने थे, बहुत ही लाजवाब लगते हैं। तो मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है और आप लोग भी ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। बचे हुए चावल को वेस्ट मत कीजिए। और अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। Thank you for watching.